नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका एक नए video में और मेरा नाम है पंकज। दोस्तों, घर में Bagicha चैनल पर हमने पहले एक video upload किया था, उस पर बहुत सारे लोगों ने उसको लाइक किया, बहुत लोगों ने उसका सपोर्ट लेकर घर पे mushroom की खेती भी की। तो इस बार हम आपको mushroom उगाने का बहुत ही सरल तरीका बताने जा रहे हैं और जो जो चीज़ें की रिक्वायरमेंट होती है वो सब हमने रखा हुआ है। आपको पूरा प्रोसेस बताएंगे, कई तरीके आपको बताएंगे और क्या चीज़ ज़रूरत पड़ती है, कैसे उसको यूज़ करना है, पूरी जानकारी मिलेगी। घर पे आप आसानी से उगा उगा पाएंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से mushroom आपका उगा उग जाएगा। तो चलिए हम आपको बताते हैं स्टेप बाय स्टेप। video थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन शुरू से लेकर अंत तक आपको हार्वेस्टिंग तक का पूरा video दिखाएंगे। अभी देखिए ये टब में पानी भरा हुआ है, इसमें क्या मिलाना है, अगर ये पाउडर आपके पास नहीं है तो आप क्या यूज़ कर सकते हैं वो भी आपको बताएंगे। तो video को स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे, इसलिए पूरा video ज़रूर देखिएगा कंप्लीट और लोगों को शेयर करिएगा। चलिए video को स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों, mushroom उगाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक बड़ा सा टब या कोई बर्तन जिसमें आपको पानी रखना है और इसमें आपको गेहूं का जो भूसा होता है, जो स्ट्रा होता है या पैडी स्ट्रा होता है, उसको आपको भिगोना होता है कम से कम 24 घंटे के लिए या अधिक से अधिक आप 48 घंटे के लिए भिगो सकते हैं। वो अभी आपको हम पूरा प्रोसेस बताएंगे। और ये देखिए यहाँ पर हमने डाला है इसमें साफ़ पाउडर, ये जो आपको स्क्रीन पर दिख रहा है साफ़ पाउडर, ये कार्बेंडाजिम और मैंकोजिम का एक मिक्सचर होता है। इसको आपको मिलाना है। आपको कितना मिलाना है वो आपको ध्यान रखना है। आधा ग्राम आपको जीरो पॉइंट फाइव ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से आपको मिलाना है। इससे ज़्यादा आप ना मिलाएं या फिर आप एक ग्राम भी मिला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। एक ग्राम प्रति लीटर पानी के हिसाब से आपको डाल देना है। लेकिन हाँ, एक बात ध्यान रखें, अगर आपका जो भूसा है उसकी क्वालिटी सही नहीं है, वो थोड़ा पुअर क्वालिटी का है, उसमें सड़न उत्पन्न हो गई है, तो आप दो ग्राम प्रति लीटर के हिसाब से पानी में आप उसको मिलाएं तो उसका रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा मिलेगा। आपका जो पुआल है वो ख़राब नहीं होगा, जो स्ट्रा है वो ख़राब नहीं होगा। इसका मेन पर्पज़ यही होता है। और दोस्तों एक चीज़ और, अगर आपके पास ये साफ़ पाउडर नहीं है तो भी आप कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, एक टब में आपको भूसा डालना है और उसके ऊपर से पानी को बॉयल करके, गर्म करके पानी को डालना है। जब पानी उबलने लगे तब आपको भूसे में पानी ऊपर से डालना है, जिससे उसमें जो बैक्टीरिया होते हैं हानिकारक वाले वो ख़त्म हो जाएं और पूरी तरीके से आपका ये जैविक भी हो जाएगा, क्योंकि वो उसमें आप कोई भी केमिकल नहीं मिला रहे हैं। तो वैसे भी ये वाला जो ऑयस्टर mushroom होता है इसमें कोई केमिकल ज़्यादा नहीं होता है, तो खाने के पर्पज़ से सबसे अच्छा यही होता है। अगर आपको खाना है खुद उगाना तो सबसे अच्छी बात है। बटन mushroom जो होता है उसमें बहुत ज़्यादा केमिकल पड़ता है, तो वो खाने के पर्पज़ से हमें नहीं लगता कि ज़्यादा कुछ उसमें बचता है, बस केमिकल ही पूरा होता है। तो दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस तरीके से भूसा को भिगो लेना है। भिगोने के बाद इसको 24 से 48 घंटे के लिए छोड़ देना है। जब तो आप 24 घंटे तक छोड़ देंगे, अगर आपका मुलायम होगा भूसा, जो आगे का भूसा होता है, तो आपको समय 24 घंटे में ही आपका भूसा बहुत अच्छा सा भीग जाएगा। और अगर थोड़ा उसमें मोटे मोटे डंठल वगैरह होंगे इस तरीके से, जैसे इसमें आपको दिख रहे हैं, तो ये आपको 24 से घंटे से ज़्यादा भिगोना पड़ेगा, यानी 36 से 48 घंटे कम से कम दो दिन के लिए आपको भिगो दीजिए इसको। और धीरे धीरे आपको मिलाते हुए इस तरीके से आप भिगोएंगे तो बहुत ज़्यादा भूसा आप इसमें भिगो पाएंगे एक ही टब में। अगर एक बार में पूरा डाल देंगे तो आप पूरा भूसा एक बार में नहीं भिगो पाएंगे। तो ये देखिए इस तरीके से पूरा हमने भिगो दिया है। और यहाँ पर कुछ लोग कह रहे थे कि पुआल का हम यूज़ कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, जो धान का पुआल होता है, तो बिल्कुल कर सकते हैं। आप धान का जो पुआल होता है इस तरीके का, इसको भी यूज़ कर सकते हैं। धान कटाई के बाद, बढ़ाई के बाद जब ये बचता है, इसको आप छोटे छोटे पीसेस में काट सकते हैं कुट्टी काटने वाली मशीन से, या फिर ट्रैक्टर चालित मशीनें आजकल चल रही हैं, उसे भी काट के आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत अच्छे तरीके से उसमें भी हो जाता है। बस उसमें थोड़ा सा ध्यान रखना होता है कि उसमें फंगस लगने का ज़्यादा डर रहता है, इसलिए आपको साफ़ पाउडर जो है आपको बताया वो, या फिर आप फार्मलिन यूज़ किया जाता है। फार्मलिन अगर आपके आसपास कहीं लेबोरेटरी में मिल जाता है तो आप उसको भी ले सकते हैं। फार्मलिन को डालेंगे तो और अच्छा उसमें सेफ हो जाता है। तो चलिए आपको दिखाते हैं। ये देखिए दूसरे साइड हमने जो कल निकाला हुआ था, ये शाम को कल हमने निकाल दिया था, पहले से दो दिन से भीग रहा था भूसा, तो इसको हमने निकाल दिया है। रात भर में देखिए पानी इसका बिल्कुल अलग हो गया है। पानी इसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा है, लेकिन आपको इसको दबा के देखना है। इसमें अगर पानी निचुड़ रहा है, नीचे पानी गिर रहा है दबाने के बाद में, तो उसको आप थोड़ी देर और वेट करिए, एक दो घंटे छोड़ दीजिए। जब उसमें पानी निकलना बंद हो जाए तब आप उसको mushroom के लिए, बुआई के लिए यूज़ करिए। अब देखिए आपको बताते हैं कि बुआई कैसे करनी है। तो ये देखिए ये वाली जो ग्रो बैग टाइप में आते हैं, ये mushroom ग्रो बैग इसको कह सकते हैं। ये मार्केट में थोड़ा ढूंढना पड़ता है, उसके बाद ही मिलते हैं। जो प्लास्टिक की शॉप होती है वहाँ पर मिल जाते हैं। साइज़ इनका अट्ठारह बाई बाईस या फिर बाईस बाई चौबीस ऐसे करके रहता है। आपको जो नंबर दिख रहा है, अगर आप किसी को लेना हो तो वहाँ से ले सकते हैं व्हाट्सएप करके। और उसके बाद देखिए करना क्या है, ये जो इसको दो तरीके से mushroom को बो सकते हैं। ये जो mushroom का सीड होता है इसको स्पान बोलते हैं। और ये देखिए ऊपर ये इस तरीके से इसमें कॉटन लगा होता है, जिससे ये बीज में जो हवा है वो जाती रहे थोड़ा थोड़ा, लेकिन कोई भी इसमें डस्ट पार्टिकल या कुछ भी ना जा पाए। तो इस तरीके से इसको सेव किया जाता है, सेफ से रखा जाता है। और यहाँ पर होता क्या है, ये जो बीज होता है, जो स्पान होता है, इसको बाजरा, ज्वार या फिर गेहूँ इस टाइप के जो अनाज होते हैं उसको उबालने के बाद उस पर इसकी माइसेलियम जो है वो डेवलप की जाती है। जो पाउडर है, पाउडर के रूप में इसका जो सीड होता है वो रहता है। तो उसका, उसको आकार देने के लिए या फिर उसकी क्वांटिटी को बढ़ाने के लिए यहाँ पर ये देखिए उबाल करके, गेहूँ को उबाल के उसके ऊपर कोटिंग की गई है। तो यही इसका बीज होता है, स्पान होता है। और ये अपनी जब भी कोई इसको फूड मिलता है, मॉइस्चर मिलता है, इसका जो टेम्परेचर मिलता है, तो ये अपना फंगस जो है एक माइसेलियम टाइप में बढ़ाने लगता है। उसको माइसेलियम ही बोलते हैं, उसको बढ़ाता है। उसके बाद यहाँ पर अच्छे से डेवलप हो जाता है। तो आप देखिए बोने का तरीका जो है दो तरीके हैं, आपको हम बताते हैं। पहला तरीका ये है कि देखिए जो पॉलीथिन है, ये ग्रो बैग है, इसमें आपको नीचे सबसे पहले एक लेयर डालनी है जो आपका ये भूसा भिगोया हुआ है। और इस तरीके से लेयर डालने के बाद उसके ऊपर लाइन से इसमें सीड डालना होता है।
अगर आपके पास बहुत कम सीड है तो आपको सबसे अच्छा तरीका यही वाला आपके लिए हो सकता है। इसमें सीड बहुत कम लगता है क्योंकि इसमें माइसीलियम डेवलप करने के लिए किनारे किनारे पर ही केवल डालना होता है सीड को। ये देखिए इस तरीके से आप गिराते जाइए किनारे किनारे और उसके बाद आप चार पाँच इंच की फिर से आप मोटाई में आप भूसे की लेयर बना दीजिए। और ऐसे करते करते आपको ऊपर तक जब तक पॉलीथीन भर नहीं जाती या जब तक आप चाहते हैं कि इतना हमको भरना है तब तक आप यही तरीका आपको अपनाते रहना है। और जब पॉलीथीन ऊपर से भर जाए तो जो सबसे लास्ट वाला बचता है जहाँ पर सबसे ऊपर से आपको डालने, भूसा डालने के बाद फिर आपको पॉलीथीन बंद करनी है, वहाँ पर पहुँचने के बाद आपको फिर से ऊपर बीज डालना होता है सबसे लास्ट में, ताकि ऊपर से भी फंगस डेवलप हो जाए। और जितना ज़्यादा आप बीज डालेंगे उतनी जल्दी फंगस डेवलप होगा और जितना कम बीज होगा उतना ही समय ज़्यादा लेता है फंगस डेवलप करने में। लेकिन बीज अगर कम डालते हैं तो भी बहुत अच्छे से mushroom उगता है, बहुत अच्छा होता है, बस उसमें समय ज़्यादा लगता है। अगर आप बीज की मात्रा ज़्यादा डाल देंगे तो आपका हो सकता है कि पंद्रह दिन में ही निकलना स्टार्ट हो जाए। लेकिन अगर आप बीज की मात्रा कम रखेंगे, जैसे देखिए किनारे किनारे हम यहाँ ज़्यादा बीज डाल रहे हैं, इसका मतलब यही है कि हमारे पास बीज पर्याप्त मात्रा में है और ये बहुत जल्दी ग्रो करेगा। यहाँ से जो माइसिलियम है बहुत जल्दी फंगस डेवलप होगा और जल्दी से mushroom की ग्रोथ होने लगेगी। लेकिन अगर आप, आप कम बीज डालते हैं तो उसमें समय हो सकता है कि 25 दिन लग जाए या 28 दिन लग जाए, उसके बाद mushroom निकलना स्टार्ट होता है। तो जो सबसे ऊपर की लेयर होगी वहाँ पर देखिए आपको बीज जो है इस तरीके से डाल देना है, ऊपर से भी पूरे पूरी पॉलीथीन में डाल देना है। उसके बाद आपको इस तरीके से बंद कर देना है। बंद करना है आपको रबड़ की सहायता से या फिर किसी चीज़ से भी आप बांध सकते हैं। और बांधने के बाद में आपको इसको इसमें बहुत सारे होल करने होते हैं। अभी आपको करके बता के दिखाते हैं कैसे आपको होल करना है। और ध्यान रखें कि जिससे आप होल करें कोई लकड़ी की सहायता से करें या फिर कुछ भी लें, लेकिन वो साफ़ होना चाहिए, उसमें कोई फंगस वगैरह ना लगा हो, इस बात का आप ध्यान रखें। और ये देखिए ये हमने पेन लिया है एक स्केच, इसके यहाँ से इस तरीके से आपको बहुत सारे होल कर देने हैं। जितना आप ज़्यादा होल करेंगे उतना ज़्यादा वहाँ से mushroom निकलते हैं, इसलिए आप अनगिनत छेद कर दीजिए बहुत जगह पर। लेकिन छेद जो है ज़्यादा भारी कर देंगे, किसी बड़ी चीज़ से कर देंगे तो वहाँ से मॉइस्चर उड़ने लगेगा ज़्यादा, तो आपका जो नीचे अंदर का जो भूसा है वो सूखने लगेगा। इसलिए आप छेद पतले करें, mushroom को जो है वहाँ से आसानी से निकल आता है। अभी आपको रिजल्ट के साथ दिखाएंगे पूरा, आप video में बने रहिएगा। तो देखिए ये एक प्रोसेस हो गया, एक तरीके का जो mushroom बोने का तरीका था वो हमने आपको बता दिया। अब जो दूसरा तरीका है वो आपको शॉर्ट में बता देते हैं छोटा सा। तो उसमें आपको करना क्या है, जो देखिए जो हमारे पास ये भूसा भीगा हुआ बचा हुआ है, बस इसमें हम क्या करेंगे, जो हमारे पास बीज है, लेकिन इसमें बीज थोड़ा ज़्यादा लगता है, जो दूसरा तरीका आपको बताने जा रहे हैं इसमें बीज ज़्यादा लगता है। ये देखिए इस तरीके से सभी पूरे मिक्सचर में आप ऐसे फैला दीजिए, बीज को डाल दीजिए। डालने के बाद इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए और मिक्स करने के बाद में आपको कुछ नहीं करना होता, इसमें कोई लेयर वगैरह नहीं बनानी होती, बस आपको बीज मिक्स करना है, मिक्स करके भर के रख देना है। और जैसे आपको अभी हमने इसमें होल किए हैं, सेम तरीका है, आपको होल वैसे ही करना पड़ेगा। होल करने के बाद में इसको कहीं अच्छी जगह पर जहाँ पर चूहे वगैरह से थोड़ा बचाव हो सके, चूहे ज़्यादा नुकसान ना करते हों, तो वहाँ पर आप इसको रखेंगे, क्योंकि चूहे जो गेहूँ का दाना होता है उसको खाने का प्रयास करते हैं कभी-कभी। और दोस्तों बीज आपको ख़रीदना हो तो आप किसी अच्छी जगह से ही ख़रीदिएगा, या तो आप कृषि विश्वविद्यालय से ख़रीदिए या फिर कृषि विज्ञान केंद्र से ख़रीदिए, या जहाँ भी आपको विश्वसनीय हो कि बीज अच्छा मिलेगा वहाँ से ख़रीदेगा। आप फ्लिपकार्ट या अमेजन से जहाँ से सीड आपको अच्छा मिल गया हो तो ख़रीद लीजिएगा, क्योंकि हमने जो लिंक दिया था video के डिस्क्रिप्शन में वहाँ से कुछ लोगों ने बीज ख़रीदा था तो उनके बीज की जगह पर कुछ और ही उनको मिल रहा था, तो ऐसे लोगों से बच के रहिएगा। और अभी आपको क्या करना है, इस तरीके से बांधने के बाद में आप देखिए अंधेरे में इसको रखना है, किसी आपको कमरे में रखना है या फिर आप छप्पर के नीचे रख सकते हैं जहाँ पर डायरेक्ट हवा ना लगती हो और थोड़ी बहुत हवा लगे लेकिन ज़्यादा हवा एकदम से तेज़ झोंके ना लगे वहाँ पर और डायरेक्ट जो सनलाइट वहाँ पर ना जाती हो, ऐसी जगह पर आपको रखना है। तो यहाँ देखिए हम इसको कमरे में रख रहे हैं। कमरे में अंधेरा होगा तो और ज़्यादा अच्छा रहता है, अंधेरा कमरा हो और उसमें आप बल्ब लगा दें, एलईडी वाला जो सफ़ेद कलर का बल्ब होता है वो अगर आप लगाएंगे तो बहुत ही अच्छा कलर निकल के आता है, एकदम वाइट कलर का। तो अब देखिए लगभग पंद्रह दिन हो चुके हैं इसको बीज को लगाए हुए, टांगे हुए हमको इसको। और यहाँ पर देखिए बहुत सारे जो mushroom है वो निकलना स्टार्ट होने वाले हैं। माइसीलियम अच्छे से डेवलप हो चुका है, पूरी पॉलीथीन सफ़ेद कलर की दिखने लगी है। और जहाँ हमने पेन से छेद किए थे वहाँ पर देखिए बहुत छोटे-छोटे mushroom के छोटे-छोटे दाने जैसे दिखने लगे हैं, तो जल्दी ही यहाँ से निकलने वाले हैं। चलिए आपको हम अपडेट दिखाते हैं। और उससे पहले आपको बता दें कि यहाँ पर अभी तक हमने कोई भी पानी का स्प्रे या कुछ भी स्प्रे नहीं किया है। तो फ्रेंड्स अब देखिए आपको दिखाते हैं आगे का अपडेट। और यहाँ पर देखिए लगभग एक महीना हो चुका है हमको लगाए हुए बीजों को। और यहाँ पर देखिए ये mushroom जो है हमारे इतने इतने बड़े हो चुके हैं। और अब देखिए अब लगभग एक हफ़्ता फिर से हो गया है जब आपको दिखाया था पिछला अपडेट। और अब mushroom जो है काटने के लायक एकदम तैयार हो चुके हैं। अब आपको क्या करना होता है, जैसे ही mushroom निकलना स्टार्ट हो जाते हैं तब से लेकर लास्ट तक आपको डेली पानी का स्प्रे करना होता है। सादे पानी का ही आपको इस्तेमाल करना है, कोई भी केमिकल नहीं मिलाना है, कुछ भी नहीं मिलाना है। और अगर आप पानी का इस्तेमाल नहीं करेंगे तो आपको इस तरीके के mushroom नहीं मिलेंगे, वो बहुत ही देखने में भद्दे से लगेंगे। तो डेली आपको पानी का इस्तेमाल सुबह, दोपहर, शाम तीनों समय कर सकते हैं। पानी का स्प्रे टेम्परेचर पर डिपेंड करता है। अगर आप जनवरी, दिसंबर, जनवरी में ज़्यादा ठंडी पड़ती है तब mushroom लगा रहे हैं तो आपको पानी कम देना पड़ेगा। और अगर आप टेम्परेचर थोड़ा ज़्यादा होगा उस समय जब जब लगा रहे हैं या mushroom जब निकले हुए हैं तो आपको पानी ज़्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि ह्यूमिडिटी बनानी पड़ती है इसको मेंटेन करने के लिए, अच्छी सी ग्रोथ मेंटेन करने के लिए। तो अब आपको हम दिखाते हैं थोड़ा सा इसका हार्वेस्ट करके। यहाँ पर देखिए जो हार्वेस्टिंग के लायक तैयार हो चुके हैं। जब इसके कोने कहीं कहीं से फटना स्टार्ट हो जाएं तब ये हार्वेस्टिंग के लिए पूरी तरीके से तैयार होते हैं। अगर आप इसको कहीं से फटने के बाद में भी आप इसको नहीं हार्वेस्ट करेंगे तो इसमें दिक्कत ये होगा कि ये mushroom फिर ख़राब होने लगेगा। फिर उसका टेस्ट जब आप वेजिटेबल्स में इसको यूज़ करेंगे, सब्जियां बनाएंगे, तो उतना अच्छा उसका टेस्ट नहीं आएगा। तो काटने के लिए आप दो तरीका यूज़ कर सकते हैं, या तो आप चाकू से काट लीजिए या फिर इसी को घुमाते हुए थोड़ा सा ऐंठ देंगे तो ये टूट जाता है आसानी से, क्योंकि बहुत ही छोटा छिद्र हमने किया था पेन की सहायता से। वहाँ से देखिए पूरा पोषण इसको मिला हुआ है और इतने इतने बड़े इसके गुच्छे निकल आए हैं, ये देखिए। और बल्ब लगाने की वजह से बहुत ही वाइट कलर के ये निकले हुए हैं, आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा ये खूबसूरत लग रहे हैं और इनका वेट भी बहुत ज़्यादा है। तो आप बल्ब वाइट वाला एलईडी बल्ब लगाएं तो और अच्छा है, नहीं तो अगर आप ज़्यादा जाड़े में, अगर ज़्यादा ठंडी पड़ रही है तो आप जो दस रुपये वाला बल्ब आता है जो टंगस्टन का बना होता है वो उसको आप लगा सकते हैं, तो वो टेम्परेचर मेंटेन कर लेता है पूरे रूम का। जब ज़्यादा ठंडी पड़ती है तब भी दिक्कत होता है कि उस समय ये mushroom जो है वो जल्दी निकलते नहीं हैं, या टेम्परेचर जब बहुत कम हो जाता है तब भी जल्दी निकलते नहीं हैं। तो आप उसको बल्ब को यूज़ कर सकते हैं, जो दस रुपये वाला बल्ब होता है उसको आप लगा सकते हैं इसको टेम्परेचर देने के लिए, तब ये बहुत जल्दी mushroom निकलने लगते हैं। तो दोस्तों ये इस तरीके से देखिए mushroom किया हुआ है हमने, और हर साल करते हैं खाने भर के लिए। इस साल तो बीज भी हमने अवेलेबल कराया था बहुत लोगों को। और यहाँ पर देखिए अगर आप पानी का स्प्रे नहीं करेंगे तो mushroom जो निकलते हैं छोटे छोटे वो ख़राब होने लगते हैं, वो सूखने लगते हैं। इसलिए पानी को आपको मेंटेन करना है, आपको नमी बना के रखनी है रूम में, और ज़्यादा नमी बना के रखेंगे तो उतना ही ज़्यादा हेल्दी mushroom निकलते रहेंगे। लास्ट तक आप चाहें तो पॉलीथीन ना काटें, कभी भी ना काटें, बस आपको पानी स्प्रे करते रहिए, जितने mushroom निकलेंगे वो बहुत ही हेल्दी निकलते रहेंगे। ये देखिए चारों तरफ से mushroom निकलते हैं। अगर आप कहीं अलमारी में या कहीं रखेंगे तो चारों तरफ से आप mushroom नहीं निकाल पाएंगे। लटकाने से इस तरीके से mushroom चारों तरफ से निकलते हैं तो बहुत अच्छा लगता है। अब आपको पूरी जानकारी हमने दे दी है। ये देखिए छोटे छोटे mushroom जो है वो भी निकल रहे हैं। अगर पानी का आप स्प्रे करते रहेंगे तो ये भी बड़े हो जाएंगे धीरे धीरे। और पानी का स्प्रे ही सबसे मेन होता है इसमें। फ्रेंड्स अगले वीक तक आपको एक ऐसा video देने वाले हैं जिससे आपको बहुत ही कमर्शियल लेवल पर आप बड़े स्तर पर करके बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमा सकते हैं। और उसमें हम आपको एक कंपनी है उससे टाई अप भी कराने का पूरा उनका कॉन्टैक्ट नंबर भी मिलेगा, जहां आप उनको सेल कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। तो दोस्तों ये video आपको पसंद आया हो तो इस video को लाइक कीजिए, चैनल पर पहले आप सब्सक्राइब कीजिए।